हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पॉइंट एजुकेटर में। और आज मैं आपके लिए हिंदी में एक most important topic लेकर आई हूँ, संज्ञा। अब आप सोचेंगे संज्ञा आप सबको आती है, संज्ञा आती है, संज्ञा के भेद आते हैं, लेकिन जो पेपर में क्वेश्चन आते हैं वो इस तरह से आते हैं कि वहाँ आप कंफ्यूज हो जाते हो। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम पेपर में कैसे पूछे जाते हैं एच टेट में, और जो आजकल एग्जाम है कॉम्पिटिटिव एग्जाम, उनमें जो हिंदी आ रही है उसका लेवल थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, इस वजह से सभी को दिक्कत आती है। और इस वीडियो में हम डिटेल से ये टॉपिक पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं, इसके कितने भेद हैं। संज्ञा सभी को पता है, किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। और संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है, थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ, एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका। जिस संज्ञा शब्द से किसी एक व्यक्ति, एक प्राणी, एक वस्तु, क्या है, एक व्यक्ति, एक प्राणी, एक वस्तु, एक स्थान का ज्ञान हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, जैसे राम, गाय, पुस्तक, देली आदि। फिर है जातिवाचक, जिस संज्ञा शब्द से एक जाति के सभी पदार्थों का ज्ञान हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे नगर, मनुष्य, घोड़ा, यानी शब्द एक है लेकिन पूरी जाति का वर्णन करते हैं। सभी जानवर हैं जैसे कुत्ता, बिल्ली, भैंस, गाय, सभी इसमें आ जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान के गुण, दोष, दशा, शील, स्वभाव, अवस्था, भाव आदि का ज्ञान हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब इसकी एक बात है कि आंतरिक रूप होता है, दिखाई नहीं देता बाहर से, जैसे सुंदरता, नीचता, जवानी। ठीक है, शील स्वभाव, ईमानदारी है, अब वो उसका स्वभाव है ना, हमें दिखाई थोड़ी ना दे रही है। ऐसे ये भाव होते हैं जो आंतरिक रूप होते हैं। संज्ञा के इन तीन भेदों के अलावा दो भेद और माने जाते हैं, और ये जो दो भेद हैं ये जातिवाचक के अंतर्गत ही आते हैं। मेन तो तीन ही हैं, लेकिन ये दो भेद हैं ये जातिवाचक के अंतर्गत माने जाते हैं, समुदाय समुदायवाचक और द्रव्यवाचक। समुदायवाचक जिस संज्ञा शब्द से समूह का बोध हो उसे समुदायवाचक कहेंगे, जैसे सभा, कक्षा, सेना, दल आदि। और जिस संज्ञा शब्द से धातु द्रव्य का बोध हो उसे द्रव्यवाचक कहेंगे, जैसे कोई भी धातु है या कोई भी लिक्विड है वो सारी इसमें आ जाएंगे। अब क्यों इसको जातिवाचक में लिया है, क्योंकि देखो अगर हमने सोना चांदी का नाम ले लिया, चांदी है जितनी है, जितनी भी अवेलेबल है धरती पर वो सारी चांदी आ गई, तो वो पूरी जाति का भी बोध करा रही है ना, तो ये जातिवाचक संज्ञा भी मानी जाती है, इसके अंतर्गत ही माना जाता है इनको। इस प्रकार संज्ञा के तीन भेद हो सकते हैं।
व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। नेक्स्ट चलते हैं। भाववाचक संज्ञाएँ कितने प्रकार के शब्दों से बनती हैं? अब इसमें ऐसे नहीं पूछेंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे आता है देखो, जैसे ऑप्शन में आ जाए मनुष्यता, अपनापन, गर्मी और आ जाए मान लो पढ़ाई। अब इसमें ये पूछ लेंगे कि निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञाएँ या संज्ञा क्रिया से बनी है। अब आप देखो मनुष्यता बनी है मनुष्य से, तो मनुष्य क्या है? जातिवाचक, तो ये ऑप्शन हमारा नहीं आएगा। फिर अपनापन किससे बना है? अपने से, ठीक है, अपना से, तो ये क्या आ जाएगा? सर्वनाम से। फिर गरम गर्मी, तो गरम से बन गया गर्मी, गरम क्या है? विशेषण, तो ये भी नहीं आएगा। फिर पढ़ना से पढ़ाई, पढ़ना क्या है? क्रिया, पढ़ना से बन गई पढ़ाई, तो पढ़ाई ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन इस तरह से आते हैं कि ये पूछते हैं कि भाववाचक संज्ञा तो दे देते हैं, वो बनी किससे है? सर्वनाम से है, विशेषण से है, क्रिया से है, अव्यय से है या जातिवाचक संज्ञा से। तो पांच प्रकार के शब्दों से बनती हैं जातिवाचक संज्ञा से। ये एग्जाम्पल देख लेना आप ध्यान से, और भी आ जाएंगे इसमें। मनुष्य से मनुष्यता या मानव से मानवता, मित्र से मित्रता, शत्रुता, ठीक है, बालक से बालकपन, और सर्वनाम से मम से ममता, आप से आपा, अपना से अपनापन। विशेषण, विशेषण मीठा होता है, मीठा से मिठास बन गया, ये जातिवाचक, सॉरी भाववाचक हो गई। गरम से गर्मी बन गया, सुंदर से सुंदरता बन गया। क्रिया से चलना से चाल, पढ़ना से पढ़ाई, खेलना से खेल, ठीक है। तो खेल क्या है? खेल एक भाववाचक संज्ञा है। खेल अगर अकेला आ जाए तो क्या ये भाववाचक संज्ञा है। अब वैसे शीघ्र से शीघ्रता, निकट से निकटता, दूर से दूरी, समीप से समीपता। क्लियर हुआ? तो पेपर में क्वेश्चन ऐसे आएंगे। नेक्स्ट है, जातिवाचक संज्ञा कब व्यक्तिवाचक संज्ञा बन जाती है? अब है तो जातिवाचक, लेकिन वो व्यक्तिवाचक संज्ञा बन जाती, व्यक्तिवाचक की जगह यूज होती है। अब इसमें पेपर में कैसे पूछा जाएगा, जैसे ये आ जाए कि मान लो नेहरू बच्चों से प्यार करते थे। अब नेहरू है वो, उसमें नेहरू जितने उनके यानी गोत्र के हैं वो सभी आ गए उसमें, वो जातिवाचक है। लेकिन यहाँ पर नेहरू का अर्थ क्या है? जवाहरलाल नेहरू। तो ये किसका बोध करा रहा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा का। इसी प्रकार गांधी है, ठीक है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा बन गए जातिवाचक शब्द। जैसे पुर है, पुर का अर्थ होता है सब नगरियाँ, पुर यानी नगर, ठीक है। लेकिन जगन्नाथपुरी के लिए पुर शब्द का यूज होता है, जहाँ पर ये हो जाए ना, पुर की यात्रा पर गए थे, यानी वो जगन्नाथपुरी गए थे, तो यहाँ क्या हो गया, व्यक्तिवाचक संज्ञा बन गई। कौन सी? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक हो गई पुर और व्यक्तिवाचक क्या हो गया, जगन्नाथपुरी। क्लियर हुआ? फिर है व्यक्तिवाचक संज्ञा कब जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा तो है लेकिन वो जातिवाचक बन जाती। पेपर में क्या होते हैं, सेंटेंस आते हैं और हमें बतानी होती है ये कौन सी संज्ञा है, जातिवाचक है, व्यक्तिवाचक है, हमें वहाँ पे सिलेक्ट करनी होती है। व्यक्तिवाचक संज्ञा जब अपने विशेष गुण या गुण के कारण एक से अधिक का बोध कराने लगती है तब उस हालत में जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। अब जैसे सीता, सीता का नाम लेते हैं, एक वो भजन सुना है आपने कि हर घर में रावण बैठा, इतने राम कहाँ से लाऊं। तो रावण तो एक ही था ना, व्यक्तिवाचक संज्ञा थी, लेकिन अब रावण जो भी बुरे काम करते हैं, दुष्ट हैं, उनके लिए यूज हो रहा है, तो वो क्या है, जातिवाचक बन गया। ऐसे ही राम शब्द है, ये भी क्या है, जो अच्छे लोग हैं उनके बारे में है, तो वो क्या बन गया, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, जैसे भारत में हरिश्चंद्र की कमी नहीं है, तो भारत में हरिश्चंद्र तो एक ही था ना, लेकिन वो सत्य के लिए जाने जाते हैं, तो हरिश्चंद्र बोल दिया तो यानी जो सच बोलने वाले हैं उनके बारे में बात हो रही है। क्लियर हुआ? फिर है भाववाचक संज्ञा कब जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। अब भाववाचक संज्ञाएं ये बहुत पूछा जाता है पेपर में, सबसे ज़्यादा ये आता है। पीछे भी आई थी कि ऊंचाइयों को देखना है तो पर्वतों की सैर करो, आया था ना वहाँ पर ऊंचाइयों, तो जहाँ पर भी जातिवाचक संज्ञा है और वो भाववाचक संज्ञाएं जब पदार्थों के धर्म को न बतलाकर पदार्थों का बोध कराती हैं, वे जातिवाचक संज्ञा बन जाती हैं। अब ऊंचाई तो है क्या है, भाववाचक, और ऊंचाइयाँ, ऊंचाइयाँ बहुवचन में प्रयुक्त हो जाती हैं तो वो क्या बन जाती हैं, जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। सब पहरावे गठरी में बांध लो, अब पहरावा, ठीक है, ये पहरावे, तो पहरावे क्या हो गया अब, जातिवाचक। बुराइयों से सदा बचो, तो बुराई अकेली है तो भाववाचक संज्ञा है, बुराइयों आ गया, बहुवचन आ गया, तो ये क्या बन गई, जातिवाचक। ठीक है, समझ आया आपको? ऊंचाई से ऊंचाइयां बन गई, ठीक है, गहराई से गहराइयां बन गई, तो ये सभी जातिवाचक बन जाती हैं। क्लियर हुआ?
अब एक और छोटी सी बात बता देती हूँ। गणना के अनुसार संज्ञा कितने प्रकार की होती है? गणना के अनुसार दो प्रकार की होती है, गणनीय संज्ञा और अगणनीय संज्ञा। ये बिल्कुल नया कंसेप्ट है, शायद आपने कम ही पढ़ा होगा। गणनीय संज्ञा जो संज्ञाएँ गिनी जा सकती हैं, उन्हें गणनीय संज्ञा कहते हैं, जैसे आदमी, किताब, पेन, मेज गिनी जा सकती हैं। ठीक है? और अगणनीय संज्ञा जो संज्ञाएँ गिनी नहीं जा सकती, केवल नापा तोला मापा जा सकता है, उन्हें अगणनीय संज्ञा कहते हैं। जैसे है दूध, पानी, सोना, आटा आदि। आटा को गिन सकते हैं? नहीं ना? तो ये क्या हो गई? अगणनीय संज्ञा। ठीक है? हो सकता है नया कंसेप्ट उठाते हैं, ये आ जाए। और ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगी, वहाँ से आप रिवाइज कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।